आज के इस वीडियो में देखिए, आज हम पढ़ेंगे कि कार्ल मार्क्स का पूंजीवाद पर क्या विचार था। तो देखिए, जो कार्ल मार्क्स थे, उनका पूंजीवाद पर क्या विचार था, उनकी क्या सोच सोच थी पूंजीवाद के प्रति। तो देखिए, इसे पढ़ते हैं हम अच्छे से और इसे अच्छे से समझते हैं। तो देखिए, कार्ल मार्क्स का विचार था, उनकी सोच थी कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है। उन्होंने कहा कि जो औद्योगिक समाज है वह पूंजीवादी समाज है। फैक्ट्रियों में लगी पूंजी, पूंजी यानी कि धनराशि, तो जो बड़े बड़े उद्योग, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में पूंजी लगाते हैं, जो पैसे लगाते हैं, पर पूंजीपतियों का स्वामित्व होता है, यानी कि उस मालिक का ही उस पर अधिकार होता है। और पूंजीपतियों का मुनाफा, जो फैक्ट्रियों के जो मालिक है, बड़े बड़ी फैक्ट्रियों, बड़े बड़े उद्योग, उनको मुनाफा, उनको प्रॉफिट किन के कारण मिलता है? तो मजदूरों की मेहनत से पैदा होता है। उनको प्रॉफिट या उनको मुनाफा जो भी प्राप्त होता है वह किन के कारण होता है? तो मजदूरों की मेहनत से। तो कार्ल मार्क्स ने बताया, उनका विचार था कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है और फैक्ट्रियों में लगी पूंजी पर पूंजीपतियों का स्वामित्व है और पूंजीपतियों का मुनाफा मजदूरों की मेहनत से पैदा होता था। तो आपको ये प्रश्न अच्छे समझ में आया होगा। कुछ भी नहीं है प्रश्न में, जो कार्ल मार्क्स थे उन्होंने अपने विचार दिए कि औद्योगिक जो समाज है वह पूंजीवादी समाज है और फैक्ट्रियों में लगी जो पूंजी है, जो पैसे हैं, उन पर पूंजीपति यानी कि पैसे, पैसे के मालिक का उस पर अधिकार होता है और पूंजीपतियों का मुनाफा, उनको जो प्रॉफिट मिलता है बड़ी बड़ी कंपनी, बड़े बड़े उद्योगों को, वहाँ उसमें काम कर रहे मजदूरों की मेहनत के कारण उनको मुनाफा मिलता है। तो ये कार्ल मार्क्स के पूंजीवाद के प्रति विचार थे कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है, फैक्ट्रियों में लगी पूंजी पर पूंजीपतियों का स्वामित्व होता है और पूंजीपतियों का मुनाफा मजदूरों की मेहनत से पैदा होता है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, दो नंबर का प्रश्न है, आप अच्छे से इसे कवर कर सकते हैं और इसे अपनी नोटबुक में अच्छे से नोट कीजिए। तो बढ़िया से स्क्रीनशॉट लीजिए और अच्छे से याद कीजिए, कंप्लीट कीजिए।